हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं कटहल की सब्जी को सबसे आसान तरीके से बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। यदि आप कटहल को बिना फ्राई किए और कम ऑयल में टेस्टी सब्जी बनाना चाहते हैं तो यह रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। इसे आप आसान तरीके से बना लेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 500 ग्राम कटा हुआ कटहल लिया है। आप बाज़ार से ही कटा हुआ कटहल खरीद सकते हैं या फिर आप घर में ही इसके पीछे के छिलके और बीज का थोड़ा सा कड़ा हिस्सा भी निकाल कर अलग कर दें और इसे छोटे टुकड़ों में काटें। बहुत बड़े टुकड़ों में हमें नहीं काटना है। और अब इसे दो से तीन बार साफ़ पानी में धोकर एक जालीदार बर्तन में रख दें। और अब हम ताज़े मसाले में लेंगे दो प्याज, दो टमाटर, तीन सूखी लाल मिर्च, दस बारह लहसुन की कली और डेढ़ इंच अदरक। और अब एक कढ़ाई गर्म करें, उसमें हमें आधा कप पानी डालना है। और अब हम इसमें प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर और सूखी लाल मिर्च डालकर एक उबाली आने देंगे। यहाँ पर हम आंच को मध्यम कर देंगे और जब इसमें उबाली आने लगे तो आंच को हमें कम कर देना है और इसे ढककर हमें तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। और तीन से चार मिनट पकाने के बाद हम इसे खोलकर प्याज और टमाटर को फिर से पलट देंगे, क्योंकि हमने यहाँ पानी कम डाला है तो ऊपर वाला हिस्सा थोड़ा कच्चा रह जाता है। तो आप इसे एक बार पलट दें ताकि ये दोनों साइड से कुक हो जाए और इसे फिर से ढककर दो मिनट के लिए और पका लें। यहाँ आँच हमें धीमी ही रखना है और दो मिनट पकाने के बाद हम चेक करेंगे, यदि टमाटरों का छिलका निकलने लगा है तो हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। और यहाँ टमाटर का छिलका देखिए निकलने लगा है, मतलब ये परफेक्ट कुक हो चुके हैं। तो अब गैस को बंद कर दें और इसे ठंडा होने दें। और ठंडा होने के बाद हम टमाटरों को एक बाउल में अलग निकाल लेंगे और दूसरे बाउल में हमें सारे मसाले निकाल लेना है। यहाँ प्याज, मिर्च, लहसुन और अदरक को हम अलग बाउल में निकालेंगे और जो पानी इसमें बचा हुआ है इसे हमें फेंकना नहीं है, इसे हमें मसाला पीसते समय यूज़ करना है। तो मिक्सी के जार में प्याज के टुकड़े करके डाल दें और लहसुन, अदरक और मिर्च भी ऐड कर दें। साथ ही मसाले का बचा हुआ पानी ऐड कर दें और इसका महीन सा पेस्ट बना लें। और देखिए यहाँ सुंदर सा पेस्ट तैयार हो चुका है। और अब हम इसी जार में टमाटर के छिलके निकाल कर उसकी भी प्यूरी बनाकर रख लेंगे। टमाटो प्यूरी का कलर भी बहुत ही सुंदर आया है। और अब एक पैन में हम दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल गर्म करेंगे। आप जो तेल खाते हैं वही यूज़ करें। मैंने मूंगफली का तेल यूज़ किया है। और इसे गर्म होने के बाद इसमें दो तेज़ पत्ती, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, थोड़ा सा दालचीनी, जावित्री का टुकड़ा और आधा चक्रफूल का तड़का लगा दें।
लौंग गर्म तेल में चिटकता है, इसलिए सावधान रहें। और अब हम इसमें प्याज लहसुन वाला पिसा हुआ मसाला ऐड कर देंगे और इस मसाले को हमें धीमी मध्यम आंच पर लगातार चलाते हुए भूनना है। ये मसाला पहले से ही हाफ कुक्ड है तो ये बहुत ही कम समय में भुन जाएगा और अच्छे से भुनेगा। इस मसाले को तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से तेल रिलीज़ ना होने लगे और इसे आसपास किनारे पर हमें चिपकने नहीं देना है, इसे किनारे से लगातार निकालते रहें। और अब यहाँ तेल रिलीज़ होने लगा है तो हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया का पाउडर और चौथाई छोटा चम्मच हम जीरे का पाउडर डालेंगे। और हमने यहाँ पर आधा चम्मच होममेड गरम मसाला लिया है, इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, अभी हमें इसे यहीं रहने देना है। और अब इस मसाले को हम लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर भूनेंगे। आप इसमें एक दो टेबल स्पून पानी भी डाल सकते हैं ताकि इसकी भुनाई अच्छे से हो और मसाला जले भी नहीं। और अब इसमें देखिए तेल रिलीज़ होने लगा है तो यहाँ पर हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। यहाँ मैंने आधा टीस्पून नमक डाला है, आप अपने अकॉर्डिंग डालें। और यहाँ नमक डालकर इसे थोड़ा भूनें। नमक डालने से क्या होगा कि जो मसाला किनारों में चिपका हुआ है वो भी निकल कर बाहर आ जाएगा। दोस्तों, कटहल में फाइबर बहुत अधिक होता है तो इस इसकी सब्जी में हमें स्मूथनेस लाने के लिए दो टेबल स्पून फ्रेश मलाई ऐड कर देना है। यहाँ मैंने घर में दूध से जो मलाई निकलती है उसे ही इस्तेमाल किया है। आप बाज़ार की फ्रेश क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे डालने से ग्रेवी में स्मूथनेस बढ़ेगी और उसका टेस्ट तो बढ़ेगा ही, साथ में एक रिचनेस आती है। सब्जी की ग्रेवी का स्वाद थोड़ा क्रीमी हो जाता है। और अब देखिए मसाले से ऑयल बाहर आने लगा है तो हम यहाँ पर कटी हुई कटहल ऐड कर देंगे और इसे हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स करें। और मिलाने के बाद हम इसे ढककर धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। कटहल में जो नमी है उसमें ये अच्छे से भुनेगी। और अब इसे एक बार खोलकर फिर से एक बार और पलट दें और इसे दोबारा ढककर आप धीमी आंच पर ही दो से तीन मिनट के लिए और पकने दें। आप इसे दो तीन मिनट ज़्यादा भी पका सकते हैं, बस ध्यान रहे कि मसाला तली में चिपके नहीं। और तीन चार मिनट दोबारा पकने पर देखिए इसमें से ऑयल रिलीज़ होने लगा है, किनारों पर आपको ऑयल दिखाई दे रहा होगा। बस हमें इसे इतना ही पकाना है। यहाँ पर कटहल लगभग पचास परसेंट तो पक ही चुका है। तो अब हम यहाँ पर टमाटो की प्यूरी ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करके ढक देंगे और धीमी आंच पर पकने देंगे। यहाँ पर कटहल टमाटर प्यूरी में ही पकेगा क्योंकि टमाटर प्यूरी में ही बहुत सा रस है और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि टमाटरों का रस एकदम अच्छे से सूख ना जाए। तो आंच धीमी करके इसे पकने दें। यहाँ आंच हमें एकदम धीमी ही रखनी है। और अब देखिए पाँच छः मिनट पकने के बाद टमाटरों का रस अच्छे से सूख चुका है और ऑयल भी रिलीज़ होने लगा है।
और कटहल यहाँ पर और भी अच्छे से कुक हो चुकी है और इसके पीसेस देखिए टूटे नहीं हैं। दोस्तों, हम यदि टमाटर को पहले मिला देंगे तो कटहल अच्छे से कुक नहीं होगा, इसलिए पहले हमें कटहल को अच्छे से भून लेना है और इसके बाद ही टमाटर की प्यूरी डालनी है। टमाटो प्यूरी और कटहल अच्छे से पक चुके हैं तो यहाँ पर हम एक कप पानी डालेंगे और इसे पलटे की मदद से तली में हिलाएंगे। हमें ऊपर से एकदम कटहल को नहीं हिलाना है। और इस तरह हम इसको हिलाने के बाद इसमें इतना पानी और डालेंगे कि ये अच्छे से डूब जाए। यदि आप ज़्यादा पतली ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो आप थोड़ा अधिक पानी डाल दें। और अब हम इसमें आधा चम्मच होममेड गरम मसाला जो हमने बचा कर रखा था उसे ऐड कर देंगे ताकि ये अच्छे से सब्जी में मिक्स हो जाए। और अब हम धीमी आंच पर इसे 10 मिनट पकाएंगे। और अब देखिए यहाँ पर ग्रेवी का रंग भी थोड़ा गाढ़ा हो गया है और कटहल भी अच्छे से एकदम परफेक्टली कुक हो गए हैं और इसके पीसेस देखिए टूटे नहीं हैं। आप इसे पलटे पर उठाकर दबाकर देख लीजिए, ये परफेक्ट कुक हैं। और यहाँ पर आप ग्रेवी को यदि और गाढ़ी करना चाहते हैं तो आप इसे थोड़ी देर और उबाल सकते हैं। यहाँ मैंने लटपटी सी सब्जी बनाई है। तो अब हम यहाँ गैस बंद कर देंगे और इसे हरी धनिया की पत्ती से गार्निश करें। तो यहाँ हमने बहुत ही आसान तरीके से कटहल की ग्रेवी वाली सब्जी बना ली है। आप इसे गर्मा-गर्म रोटी चावल सभी के साथ खा सकते हैं और आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.